नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Gharelu Techniques में आप सभी का स्वागत है। आज हम दो कलर से बहुत ही सुंदर डोरमेट बनाने वाले हैं। इस तरह से ये देखिए साड़ी फाड़ के ले लिया है। चलो हम दो कलर से एक नया डोरमेट बनाएंगे। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना दोस्तों, लाइक सब्सक्राइब शेयर करना, कमेंट में भी बताना आप सभी को ये वीडियो कैसी लगी। ये देखिए इस तरह से हम फंदे डाल के ले लिए हैं। टोटल तीस फंदे हैं, फंदे हमने पहले से डाल लिया था। तीस फंदों से आज हम नया डोरमेट बनाएंगे दोस्तों। चलो पहली सिलाई हम बुनना स्टार्ट करते हैं। यहाँ से पहली सिलाई हमें सीधा सीधा ही बुन लेना है दोस्तों। इसी तरह से हम सिलाई पूरा कर लेते हैं। सारे फंदे बुनते हुए हम लास्ट में आ गए। इस तरह से ये देखिए ये सिलाई हम पूरा कर लिए हैं। ये दूसरी सिलाई पे आ गए दोस्तों। इस तरह से ये देखिए बहुत ही आसान डोरमेट है दोस्तों। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। ये पहला फंदा हम उतार लेंगे और इस तरह से हम फंदे बुनेंगे। ये देखिए अब हम चलो बीस फंदे बुन के ले लेते हैं, फिर आगे दिखाते हैं आप लोगों को। ये देखिए बीस फंदे हमने बुन लिया है। अब इधर दस फंदे बचे हुए हैं और इस तरफ हमने बीस फंदे बुन लिया। अब यहाँ से हम दूसरा कलर लगाएंगे। यहाँ से इस तरह से ये देखिए पहला फंदा बुन लिया, दो, जो एक्स्ट्रा धागा है इसे हम दबाते हुए बुनते जाएंगे, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ फंदे हमने बुन लिया इस कलर से और दो फंदे हम लास्ट का छोड़ देंगे। ये देखिए लास्ट का दो फंदे हमने छोड़ दिया, यहाँ से धागा पलट लिया। अब आगे देख लीजिए, इस तरफ हमारी सीधी साइड है दोस्तों, तो इस तरफ हमें सीधा सीधा ही बुन लेना है, कलर के ऊपर कलर। ये आठ फंदे हम इस कलर से बुन लेंगे। ये देखिए ये सारे फंदे बुन लिए। अब धागे को पीछे करेंगे, बीच में से आगे ले आएंगे दूसरा धागा, और ये जो बीस फंदा है अब हम इसे भी इसी कलर से बुन लेंगे और इस सिलाई को इसी तरह से पूरा कर लेंगे। चलो हम सिलाई पूरा कर लेते हैं, लास्ट में आके आप लोगों को दिखाते हैं आगे हमें कैसे बनाना है। ये देखिए इस तरह से हम हमारी सिलाई पूरी हो गई यहाँ तक। अब हम दूसरी सिलाई पे आ गए। चलो आगे बनाते हैं।
पहला फंदा उतार लेंगे, धागे को आगे लिया और ये सारे फंदे हम इसी सिलाई में बुनते जाएंगे। बुनते हुए हम सिलाई के बीच में आ गए। ये देखिए बीस फंदे हमने बुन लिए। अब इसमें बुनेंगे, ये देखिए ये जो हम आठ फंदे लिए थे, अब इसे हम ब्लू कलर से बुन लेंगे। तीन, चार, पाँच, छः, ये दो फंदे लास्ट का छोड़ देंगे। इसमें से छः फंदे हम बुन लिए इस कलर से और दो फंदे इसमें का हम छोड़ दिए। ये देखिए, इसे आप लोग बहुत ध्यान से देखिएगा दोस्तों, तभी आप लोगों को समझ में आएगा। और इस तरह से ये देखिए धागा पलट लिए। इस तरफ हमें सीधा सीधा ही बुन लेना है, कलर के ऊपर कलर। ये सीधी साइड है, इस, इस तरफ हमें कुछ भी नहीं करना है। चलो ये सिलाई हम इसी तरह से पूरा कर लेते हैं। आगे हमें कैसे बनाना है सिलाई पूरी करके फिर दिखाते हैं। ये देखिए सिलाई हमारी पूरी हो गई। फिर से देख लीजिए, ये पहला फंदा उतार लिया और ये सारे फंदे बुन लेंगे बीच का, इसी कलर से बुनते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से। इसी तरह से हम आप लोगों के लिए हमेशा दो कलर में, तीन कलर में डिजाइन लाते रहते हैं दोस्तों। बहुत ही सरल और आसान, जिससे आप ये वीडियो देख के बना सकते हो घर बैठे। इस तरह से ये देखिए बुनते हुए हम लास्ट में आ गए। इस तरह से ये देखिए ये चार फंदे अब हम ये चार फंदे छोड़ दिए। ये देखिए इस तरह से चार फंदे हमने छोड़ दिया है और ये टोटल दस फंदा है यहाँ से ब्लू कलर में। यहाँ से, यहाँ से दस फंदे हैं। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। इस बात का ध्यान रखना दोस्तों, दूसरा कलर जब लगाना हो तो दस फंदे से ही लगाना दूसरी बार, अगर आप लोगों को समझ में नहीं आता हो तो चार फंदे के पहले से। ये देखिए इस तरह से दस फंदे से ही लगाना है। चलो यहाँ से हम दूसरा कलर लगाएंगे। इस तरह से ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ इस कलर में बुन लिए और ये देखिए लास्ट का दो फंदे इसमें से हम छोड़ दिए। अब यहाँ से धागा पलट लेंगे। दो दो फंदे हमें इस तरफ छोड़ते जाना है। ये देखिए इस तरह से। और ये डिजाइन हमारी बनती जा रही है दोस्तों। सीधी तरफ हमें सीधा सीधा ही बुन लेना है, कलर के ऊपर कलर। अगर आप लोग चैनल पे नए हो दोस्तों, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी तक सबसे पहले पहुंच सके और आप लोग देख सको। ये देखिए धागे को पीछे किया, इसके बीच में से हम आगे ले आए और इस धागे को हम खींच के लाएंगे दोस्तों, टाइट बुनेंगे। इसे भी हम खींच देंगे, आगे का धागा भी हम टाइट बुनेंगे। इस तरह से फंदे को हमें बुनना है यहाँ, तो यहाँ हमारा गैपिंग नहीं रहेगा। बीच में सब लोग कमेंट करते हो कि यहाँ गैप हो जाता है, तो अगर आप टाइट बुनते हो तो यहाँ गैपिंग नहीं रहेगा। इस बात का ध्यान रखना दोस्तों। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को समझ में आ गया होगा। यहाँ हमें टाइट बुनना है। चलो हम इस सिलाई को इसी तरह से पूरा कर लेते हैं, लास्ट में आके आप लोगों को बताते हैं। सिलाई हमारी पूरी हो गई दोस्तों। इस तरह से ये देखिए दूसरी सिलाई पे आ गए। पहला फंदा उतारा, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, ये सोलह, सोलह फंदे बुन लिए। अब जो इसमें से ये आठ फंदे बुने थे, अब इसे भी हम बुनेंगे। ये देखिए इसमें से एक बुन लिया, एक, दो, तीन, तीन फंदे हो गए इसमें का भी। ये चार, पाँच, एक, छः, छः फंदे बुन लिए। दो फंदे हम लास्ट का छोड़ देंगे। इसी तरह से हमें बनाना है दोस्तों हर सिलाई में। और इस तरफ हमारी सीधी साइड है, चलो हम इस तरफ सीधा सीधा ही बुन लेते हैं। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आप लोगों को यहाँ तक समझ में आ गया होगा। ये हमारा आठ फंदे होना चाहिए। और ये देखिए इस तरह से ये डिज़ाइन बनेगी। चलो आगे बना लेते हैं। सिलाई को हम इसी तरह से पूरा कर लेते हैं। लास्ट में आके आप लोगों को दिखाते हैं आगे हमें कैसे बनाना है।
ये देखिए इस तरह से हम बना के ले लिए हैं यहाँ तक। यहाँ हमने येलो कलर से आठ आठ फंदे ही बुने हैं दोस्तों। आठ फंदे से न ज़्यादा न कम नहीं होना चाहिए। ये देखिए इस तरह से हम एक लकीर छोड़ के एक लकीर पे बुने हुए हैं दूसरे सिलाई पे, और दो दो फंदे हम छोड़ते गए हैं हर सिलाई में। यहाँ तक हम बुन लिए हैं और यहाँ तक फंदे छोड़ दिए हैं दो दो करके। चलो अब हम आगे बनाएंगे यहाँ से। इस तरह से देखिए यहाँ पहला फंदा उतार लिए, धागे को आगे लिए, दो तीन चार पाँच छः, छः फंदा हम बुन लिए। ये दो फंदे लास्ट का छोड़ दिए। इस तरह से ये देखिए धागे को पलट लिया, आगे आगे। इस तरफ हमारी सीधी साइड है तो हमें सीधा सीधा बुन लेना है। ये छह फंदे हम बुन लेते हैं। ये सिलाई हमारी पूरी हो गई दोस्तों इस तरह से। यहाँ तक ये डिजाइन पूरी हो गई। इस तरह से ये देखिए आधी कली पूरी हो गई दोस्तों, आधी कली बन गई इस तरह से। ये देखिए दो दो फंदे हम इस तरफ से छोड़ते गए थे, हर सिलाई में दो फंदे। इस तरह से यहाँ तक ही फंदे हमने छोड़ा है, इसके बाद हमने फंदे नहीं छोड़ा है। ये देखिए इस तरह से यहाँ तक ही हमें फंदे छोड़ना है। चलो अब हम आगे बनाएंगे। इस तरह से ये देखिए दूसरी साइड आ गए हम। इस तरफ ये पहला फंदा उतार लेंगे, धागे को आगे लिया। अब यहाँ से हम दूसरे फंदे से दूसरा कलर लगाएंगे। इस तरह से ये देखिए यहाँ से हम दूसरा कलर लगा लेंगे। ये सारे फंदे बुन लेंगे। ये जो दो फंदे हमने छोड़ा था सिलाई में, इसे हम ले लेंगे। इस तरह से ये देखिए दो फंदे हम ले लिए। पहले हम छोड़ते गए थे, अब हमें लेते जाना है। इस बात का ध्यान रखना है दोस्तों। ये देखिए सीधी साइड है, इस तरफ हम ये कलर के ऊपर ही कलर बुन लेंगे। इस तरह से देखिए इस सिलाई को इसी तरह से हम पूरा कर लिए, पीछे ले आए, इसे भी हम इसी तरह से बुन लेंगे। ये देखिए दूसरी सिलाई पे आ गए, पहला फंदा उतारा, अब धागे को आगे ले आएंगे, दो तीन चार पाँच, छः, सात, आठ, ये आठ फंदे बुन लिए। अब ये दो फंदे जो छोड़ा था इसे भी हम ले लेंगे इसी में। ये देखिए इस तरह से दो फंदे ये हम इसे भी ले लेंगे। ये सारे फंदे बुन लिए, धागे को पलट लिए। यहीं से हमें धागे पलट लेना है और इस सिलाई को हम इसी तरह से पूरा कर लेंगे। कलर के ऊपर ही कलर बुन लेना है। चलो ये सिलाई हम पूरा कर लेते हैं। सिलाई हमारी पूरी हो गई, हम दूसरी सिलाई पे आ गए दोस्तों। इस तरह से देखिए, पहला फंदा उतारा, दो, ये तीन, एक, चार, चार फंदे अब हम बुन लिए हैं। अब इसके आगे दूसरा कलर लगाएंगे इस तरह से। चार के बाद ही हमें यहाँ से दूसरा कलर लगाना है। ये देखिए, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे हो गए। अब दो फंदे हम इसमें से ले लेंगे इस तरह से। ये देखिए, दो फंदे हम इसे ले लिए। अब यहाँ से हम धागा पलट लेंगे। ये देखिए, इस तरफ हम आ गए सीधी तरफ। सीधी तरफ हमें सीधा सीधा ही बुन लेना है। चलो इस सिलाई को हम पूरा कर लेते हैं, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाती है दोस्तों। ये देखिए सिलाई पूरी हो गई। इसी तरह से हमें हर सिलाई में दो दो फंदे लेते जाना है और इसे लास्ट कर देना है। इस तरह से ये कली हमारी पूरी होगी। इस तरह से देखिए दोबारा हमें इसी तरह से ही बुनना है दोस्तों। ये चार फंदे थे, अब इसमें ये सारे फंदे हम बुनते जाएंगे। इसे हम सारे फंदे बुन लेंगे। ये देखिए लास्ट का दो फंदे जो ये छोड़ा हुआ है इसे भी हम इसमें ले लेंगे। इसके बाद धागा पलट लेंगे। इसी तरह से हमें ये डिज़ाइन पूरी करनी है दोस्तों। चलो हम आगे अब इस कली को पूरा करके आप लोगों को लास्ट में दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, यहाँ तक हम बना के ले लिए हैं एक कली। इस तरह से यहाँ देखिए, ये चार, यहाँ आठ, फिर बारह, फिर सोलह, इसी तरह से हम चार चार फंदे बढ़ाते जाएंगे इस तरफ। और यहाँ बढ़ाने का मतलब ब्लू कलर में हम लेते जाएंगे और इस कली को इसी तरह से पूरा कर देंगे। आगे की कली भी इसी तरह से हमें बनाना है दोस्तों। इस तरह से ये देखिए, आप लोगों को ये डिज़ाइन कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। ये देखिए सात कलियों वाला डोरमेट बनके तैयार है दोस्तों, आप भी बनाइए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ये दो कलर में ही कितना सुंदर डोरमेट बना है दोस्तों, आप लोग खुद से देख लीजिए, बहुत ही प्यारा लग रहा है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।